असलाम लेकुम वीवर्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब ठीक होँगे आज मैं आपको इनके फेस पर स्किन पॉलिश करके दिखाऊंगी उससे पहले जिन लोगों ने मेरा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया प्लीज मेरा चैनल सबस्क्राइब कर ले आज मैं इनके फेस पर डर्मा क्यूटिकल की स्किन बॉलिश करूंगी पिंक एंड ग्लो है ये और हम इनके फेस पर जो क्लिंजिंग है वो सैफरू उनकी करेंगे और जैसे की मेरी यादत है सबसे पहले मैं रोज वाटर लगाती हूं फेस पे वो लगा लिया अब इसको रिमूव कर देंगे फिर क्लिंजिंग शुरू कर दी स्किन पॉलिश ऐसे ही नहीं होती कि घर में स्किन पॉलिश बनाई और लगा ली इसका भी एक मैथड होता है उसके उस तरह से करें तो अच्छा रिजल्ट आता है सबसे पहले हमने फेस वाश भी आप यूज कर सकते हैं बोर मूव करके उसके बाद क्लिंजिंग करें दस मि और पिर उसके बाद हमने पंद्रा मिंट स्किन पॉलिश लगानी होती है पंद्रा मिंट लगा लें बीस मिंट लगा लें यह देखें डर्मा क्यूटिकल की स्किन पॉलिश है एक चमच ब्लॉंडर का लेंगे ड्वैल्पर का और हाफ चमच इसके पाउडर का डालेंगे बहुत पिंकी और ग्लो इसका रिजल्ट आएगा सूधिंग लोशन डालें क्यूंके फिर स्किन पे रियक्शन नहीं होता थोड़ा सा सूधिंग लोशन डालेंगे देखें मैं स्पूंस को स्पूंस उतार रही हूं रिमूव करके फिर हमने अच्छे से इसको मिक्स करना है फिर क्लाइंट के फेस पर अपलाई करेंगे मैंने नेक की भी क्लिंजिंग की थी पर मैंने शोर नहीं करवाया उसके बाद पूरे फेस पर स्किन पॉलिश उपलाई करनी है नेक पर भी लगानी है आप देखें रिमूव कर रही हूं कितना अच्छा रिजल्ट आ रहा है देखें बिल्कुल साफ हो गया था बहुत अच्छा रिजल्ट आया था इनके फेस पर शाइनिंग और ग्लोइंग आ गई थी यह देखें पिंक पिंक सा फेस हो गया था देखें आप माशाएलला बहुत अच्छा रिजल्ट आया लेकिन यहां पर मैथट कंप्लीट नहीं हुआ अब इसके बाद हमने इनके फेस पर वह मैंने आपको बताया था ना सेफरून का मास्क लगाएंगे मेड मास्क इसका मैं मास्क लगाऊंगी यह आपको बताने का यह मैं इसलिए आपको बता रही थी किसी और ब्रैंड की हो क्लिंजिंग हम किसी और ब्रैंड की भी कर सकते हैं ज़रूरी नहीं कि उसी की क्लिंजिंग हो उसी का ही मास्क हो ऐसा ज़रूरी नहीं है इनके पूरे फेस पे अपलाई करना है जो चीज आपको अच्छा रिजल्ट दे रही है आप उस कंपनी की वो चीज लगाएं पूरे फेस पे अपलाई करके फिर इसको रिमूव करके दिखाऊंगी मैं जिन लोगों ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे अब हमने पूरे फेस पे लगा लिए आइस पे नहीं लगाना और नेक पे भी नहीं लगाना देखें कितना अच्छा रिजल्ट आ है थैंक्स फूर वाचिंग अल्हाफीज